AteekAhmad हत्याकांड में दोस्तों एक नई अपडेट निकल करके सामने आ रही है कि एक पत्रकार को भी गोली लगी है, एक पुलिस वाला भी घायल हुआ है उसमें। और आपको बताते चलें कि मीडिया कर्मी बन के जो तीन हमलावर आए थे उनके बारे में प्रयागराज के कमिश्नर का बयान आ गया है कि तीन हमलावर मीडिया कर्मी बनकर आए थे और उन्होंने गोलीबारी की। दोस्तों हम आपको बताते चलें कि विजय मिश्रा जी जो कि AteekAhmad के वकील हैं, वो उस समय घटनास्थल पर मौजूद थे और उनका बयान आया है कि जैसे ही पुलिसकर्मी अपनी गाड़ी से वहाँ मेडिकल कॉलेज में मेडिकल कराने के लिए अतीक और अशरफ का जैसे ही उतरते हैं तो कुछ कदम चलने के बाद लगभग सवा दस से साढ़े दस के बीच की ये घटना है दोस्तों। गोलियों की आवाज़ आती है और चारों तरफ अफरा तफरी मच जाती है। बहुत सारे लोग जो है अपनी अपनी जान बचाने के लिए भाग लेते हैं और AteekAhmad के बहुत नज़दीक से, यानी कि आप ये समझ लीजिए कि चार अंगुल की दूरी से उनको गोली मारी गई और उनका इंटेंशन उनको जान से मारना ही था हमलावरों का। और जैसे ही वो पीछे की तरफ गिरते हैं वैसे ही अशरफ के शरीर में भी गोलियां लगने की को उन्होंने देखा, विजय मिश्रा जी ने देखा, ऐसा उनका बयान आ रहा है। और हम आपको बताते चलें दोस्तों कि एक और नया अपडेट आ गया है कि प्रयागराज पुलिस के सत्रह पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया गया है। सत्रह सत्रह पुलिसकर्मियों को सस्पेंड इसलिए किया गया है दोस्तों कि इन सत्रह पुलिसकर्मियों पर AteekAhmad और अशरफ की सुरक्षा की जिम्मेदारी थी और ये लोग अपनी जिम्मेदारी को अच्छे तरीके से नहीं निभा पाए। हालांकि हम ये नहीं कह सकते कि पुलिस वालों ने कुछ नहीं किया, पुलिस वालों ने तत्काल उन तीनों हमलावरों को पकड़ करके हॉस्पिटल के अंदर बिठा लिया, लेकिन योगी जी ने अपनी मीटिंग के तत्काल बाद उन सत्रह पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया और गोलीबारी में एक पुलिसकर्मी और एक पत्रकार के घायल होने के बाद योगी जी बहुत नाराज़ है और अपने घर के अपने आवास पर जो उन्होंने मीटिंग ली, उस मीटिंग में हम आपको बताते चले कि उन्होंने उच्च स्तरीय जांच के आदेश दे दिए हैं। उच्च उच्च स्तरीय जांच के, न्यायिक जांच के जो है वो निर्देश मिल चुके हैं और कहीं ना कहीं स्पेशल डीजी सीएम आवास पर अभी भी मौजूद हैं और यहाँ पर अभी बैठक और लंबी चलने की संभावना है। और प्रयागराज में, पूरे प्रयागराज में धारा एक सौ चवालीस लगा दी गई है। पूरे प्रयागराज के संवेदनशील इलाकों में पुलिस की तैनाती जो है वो बढ़ा दी गई है और पूरे प्रयागराज को चारों तरफ से नाकेबंदी कर दी गई है। दोस्तों हम आपको बताते चलें कि सवा दस से साढ़े दस के बीच में अतीक और अशरफ को जब मेडिकल कराने के लिए केल्विन हॉस्पिटल लाया जा रहा था प्रयागराज, तो उस समय मीडिया कर्मी बनकर के आए हमलावरों ने बहुत नज़दीक से गोली मारकर उनकी हत्या कर दी। इस बारे में जितनी भी अपडेट आ रही है, जितनी भी नई अपडेट आ रही है, हमको बताने, हम आपको बताने का पूरा प्रयास कर रहे हैं दोस्तों। अशरफ की जो गोली मारकर हत्या की गई या फिर AteekAhmad की जहां पर गोली मारकर हत्या की गई, वो अपने आप में एक दिल दहलाने वाली घटना थी। वो वीडियो भी हम आपको नहीं दिखा सकते दोस्तों, क्योंकि वो वीडियो विचलित करने वाला वीडियो है और पूरे पूरे प्रदेश में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। और उत्तर प्रदेश के एक नई न्यूज आ रही है कि उत्तर प्रदेश में सिर्फ प्रयागराज में ही नहीं, सभी जिलों में धारा एक सौ लगा दी गई है। उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में धारा 144 लगा दी गई है दोस्तों, और अपने आप में ये एक तरीके का एक बहुत बड़ा अलर्ट है, क्योंकि 2023 में इतना बड़ा शूट आउट ये पहली बार हुआ है योगी जी के राज में, और कहीं ना कहीं योगी जी इस बात से, इस व्यवस्था से बहुत खिन्न है, और इसी यही कारण है कि उन्होंने सत्रह पुलिसकर्मियों पर नाराज़गी जाहिर करके और उनको सस्पेंड करने की कार्रवाई कर दी है, और भी जिम्मेदार जो भी अधिकारी उनके सामने आएंगे तो इस तरीके से जो है वो उन पर कार्रवाई होगी। और कानून व्यवस्था की स्थिति को सुदृढ़ रखने के लिए और शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में धारा 144 अभी से लागू कर दी गई है। इस तरीके के आदेश जो है वो उत्तर प्रदेश शासन के आ चुके हैं। उत्तर प्रदेश शासन के जितने भी वरिष्ठ पुलिस अधिकारी हैं वो माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ उनके आवास पर जो बैठक चल रही है वहाँ पर जो है मौजूद हैं, और बहुत गहन मंत्रणा हो रही है कि आखिर ये घटना हुई कैसे और इस घटना की न्यायिक जांच, जांच के चूंकि तुरंत आदेश मिल गई हैं। फॉरेंसिक टीम ने भी अपनी सारे सबूत जुटाने का तेज़ी से प्रयास कर रही है और हमें लगता है कि फॉरेंसिक टीम जल्द से जल्द आ, सारे सबूत इकट्ठे कर लेगी। और हम आपको बताते चले कि हमलावरों ने भागने का कोई प्रयास नहीं किया। हमलावरों के नाम हम आपको पहले ही बता चुके हैं दोस्तों। हमलावरों ने भागने का प्रयास नहीं किया, बल्कि हमलावरों ने गोली मारने के तुरंत बाद अपने अपने हाथ ऊपर कर दिए ताकि पुलिस उनको आसानी से पकड़ सके, आसानी से गिरफ्तार कर सके, क्योंकि उनकी मंशा जो है वो भागने की नहीं थी। उनकी मंशा सीधी सीधी अतीक और अशरफ की हत्या करने की थी। और दुख की बात यह है कि इसमें एक पुलिसकर्मी और एक पत्रकार भी के भी घायल होके होने की जो है वो सूचना मिल रही है। और, और भी कोई अपडेट मिलती है तो हम आपको बहुत जल्द देंगे दोस्तों। मैं हूं हरिओम श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel UniqueNews1। बहुत बहुत धन्यवाद।